ओके स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे थे कंपेयरिंग क्वांटिटीज, जिसमें से हमारा एक्सरसाइज 8.1 एंड 8.2 कंप्लीट हो गया था, ठीक है। आज हम लोग को देखना है एक्सरसाइज 8.3। तो एक्सरसाइज 8.3 में क्या है, देखो हम लोग को इसके लिए एक फॉर्मूला याद रखना है। हम लोग को इसमें कंपाउंडेड इंटरेस्ट फाइंड करना है, ठीक है, जिसके लिए हम लोग को एक फॉर्मूला याद रखना है, ये वाला formula, A is equal to P one plus R upon hundred, है ना। ए को क्या बोलते हैं, amount, P for principal, R for rate, और यहाँ एन रहेगा, जितना भी नंबर ऑफ टाइम गिवन होगा उसको रखेंगे, ठीक है। यहाँ अमाउंट रखेंगे, यहाँ प्रिंसिपल रखना है, यहाँ रेट रखना है, अपॉन हंड्रेड, यहाँ एन मतलब नंबर ऑफ ईयर, मंथ, ठीक है। तो अगर कंपाउंडेड इंटरेस्ट फाइंड करना है तो हम लोग को ये वाला फॉर्मूला रख, याद रखना है, ए इज इक्वल टू यानी कि amount is equal to principal means P bracket में one plus R upon hundred to the power N, N means number of years, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन आप लोगों को सब समझ में आ जाएगा। देखो यहाँ A B C D E five question है, उसका क्या निकालना है हम लोग को, कंपाउंडेड इंटरेस्ट फाइंड करना है, ठीक है। कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड करने के लिए अभी मैं फॉर्मूला बताई आप लोगों को। देखो यहाँ दिया है ten thousand eight hundred, sorry one lakh eight thousand eight hundred four, sorry ten thousand eight hundred four three years at twelve whole one by two percent per annum compounded annually. Annually calculate करना है, मतलब वन ईयर के हिसाब से कैलकुलेट करना है। यहाँ पास अगर लिख देता हाफ ईयर तो सिक्स मंथ के हिसाब से, ठीक है। तो अभी हम लोग को एनुअली फाइंड करना है, मतलब कि ये एक साल के हिसाब से, वन ईयर के हिसाब से। तो प्रिंसिपल तो बता चुका है, प्रिंसिपल कितना है टेन थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक है। ईयर, ईयर मतलब नंबर ऑफ ईयर एन बता चुका है थ्री इयर्स, और रेट बता, ये जो परसेंट वाला यहाँ परसेंट का जहाँ साइन लगे रहेगा वो क्या रहेगा, रेट रहेगा। रेट कितना है twelve whole one by two percent, ठीक है। हम लोग सब वैल्यू को रख देंगे। देखो प्रिंसिपल दिया हुआ है, रेट भी दिया हुआ है, रेट को हम लोग ट्वेल्व टू जा twenty four, twenty four plus one twenty five upon two कर दिए, ठीक है। मिक्स नंबर को कन्वर्ट कर दिए होल नंबर में, और यहाँ N is equal to three, number of year कितना दिया है, थ्री इयर्स दिया है। अब वैल्यू रख दिया, अमाउंट तो हम लोग को फाइंड करना है, कंपाउंड कंपाउंड इंटरेस्ट हम लोग को फाइंड करना है, मतलब अमाउंट फाइंड करना है, ठीक है। प्रिंसिपल तो दिया हुआ है, रख दिए वन का वन, रेट कितना लाए twenty five upon two percent, तो रेट रख दिया twenty five upon two divided by क्या है हंड्रेड, इसलिए हंड्रेड, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर देंगे, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, ठीक है। अब इसी को सॉल्व किया, देखो वन प्लस वन का वन, फोर टू जा एट, ठीक है, फोर टू जा एट होगा ना, उसी को सेकंड लाइन में मैं लिख दी हूँ। अब नीचे में कुछ नहीं है तो वन मान लेंगे, एट को वन से, एट और वन का एलसीएम एट ही आएगा, एट को वन से डिवाइड करेंगे तो एट आएगा, एट वन जा eight, eight plus one nine हो जाएगा, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आ गया हमारा नाइन अपॉन एट आ गया, nine upon eight to the power three है, यानी कि nine upon eight multiply nine upon eight multiply nine upon eight लिखेंगे। और जब हम लोग इसको कट करेंगे, जैसे टू फोर जा एट हो गया, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट जीरो जीरो, फिर टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन जीरो जीरो, फिर टू से टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन ज़ीरो, फिर टू से कट कट करोगे तो आप लोगों को आंसर क्या मिलेगा? One five three seven seven point three four rupees. ये हम लोग को क्या मिला? अमाउंट मिला। हम लोग को फाइंड क्या करना है? Compound interest. Compound interest find करना है। उसी को शॉर्ट फॉर्म में लिख दी हूँ मैं C I C for compound I for interest. तो कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड करने के लिए क्या करते हैं? अमाउंट को प्रिंसिपल से माइनस कर देते हैं। तो अमाउंट हम लोग निकाल लिए है यहाँ पास, ठीक है? इस फॉर्मूला से हम लोग अमाउंट निकाल लिए। प्रिंसिपल तो ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में। दोनों को माइनस कर देंगे तो हम लोग को क्या मिल जाएगा? कंपाउंड इंटरेस्ट। तो कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आया? Four five seven seven point three four rupees, ठीक है? सेम ऐसे ही हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, सॉरी क्वेश्चन नंबर बी है, ठीक है? देखो क्वेश्चन नंबर बी में क्या दिया हुआ है? यहाँ पास भी प्रिंसिपल बता दिया है, यहाँ नंबर ऑफ़ ईयर बता दिया है, टेन परसेंट मतलब रेट बता दिया है। इसको भी कंपाउंडेड एनुअली, एनुअली मतलब वन ईयर के हिसाब से ही इसको भी हम लोग को कैलकुलेट करना है। तो देखो सबसे पहले प्रिंसिपल जो दिया लिख लिए, रेट दिया है वो लिख लिए, नंबर ऑफ़ ईयर दिया है two whole one by two यानी कि टू टू जा four, four plus one five, five by two years हो जाएगा, ठीक है? क्योंकि हम लोग को क्या बोला है, कैलकुलेट करना है एनुअली, तो पहले टू ईयर का निकालेंगे फिर हाफ़ ईयर का, ठीक है? तो पहले हम लोग ये नंबर ऑफ़, देखो यहाँ पर क्या दिया है two whole one by two, तो अभी नंबर ऑफ़ ईयर टू लेंगे, इसको लेंगे, फिर नेक्स्ट टाइम फिर से सॉल्व करेंगे उसमें वन बाई टू लेंगे, ठीक है? तो पहले टू के लिए सॉल्व करें, यानी कि नंबर ऑफ़ ईयर क्या ले रहे हैं हम लोग, टू ले रहे हैं। देख लो एन के प्लेस में मैं टू रखी हूँ। Principal eighteen thousand, rate ten percent, इसको हम लोग सॉल्व बस कर देंगे, ठीक है? तो क्या आ जाएगा, इसका एलसीएम लेंगे तो ten, ten plus one eleven by ten आ जाएगा, स्क्वायर का स्क्वायर। कुछ नहीं किया इस लाइन में तो जैसा है बस इस ब्रैकेट को सॉल्व किए हैं, ठीक है? कैंसिल आउट किए और हमारा क्या आ गया अमाउंट टू ईयर के लिए twenty one thousand seven hundred eighty rupees. अब हम लोग देखो यहाँ पास two year one two whole one by two था तो टू ईयर के लिए निकाल लिए, यहाँ पास अब वन बाई टू के लिए निकालेंगे तो वन बाई टू के निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, वन बाई टू को मल्टीप्लाई कर देंगे अमाउंट से। अमाउंट कितना है twenty one thousand seven hundred eighty और रेट टेन परसेंट है, ठीक है? ये क्या है वन बाई टू हमारा नंबर ऑफ़ ईयर है जो बचा हुआ है, ये क्या है अमाउंट है जो हम लोग निकाल चुके हैं, ये टेन परसेंट क्या है रेट है और ये डिवाइडेड बाई हंड्रेड है, ठीक है? तो हम लोग बस कुछ नहीं करेंगे, जो वन बाई टू गिवन है हमारा, क्योंकि टू ईयर का निकाल चुके हैं, वन बाई टू बचा हुआ था उसको मल्टीप्लाई कर दिया अमाउंट से, रेट टेन दिया हुआ है, ठीक है? एनुअली कैलकुलेट कर रहे हैं तो वन ईयर वन ईयर के हिसाब से यहाँ वन रख दिए हैं और यहाँ हंड्रेड। अब इसको कैंसिल करेंगे तो हम लोग को वन अपॉइंट टू ईयर का निकल गया interest one thousand eighty nine rupees. हम लोग को निकालना क्या है कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने के लिए हमारे पास अमाउंट होना चाहिए और प्रिंसिपल होना चाहिए, दोनों को माइनस करेंगे तभी हम लोग को क्या मिलेगा, कंपाउंड इंटरेस्ट मिलेगा। तो टोटल अमाउंट कितना निकला हमारा two whole one by two के लिए, देखो टू ईयर के लिए तो यहाँ निकाल लिया अमाउंट और यहाँ वन बाई टू ईयर के लिए निकाले, तो दोनों का अलग अलग है, दोनों को ऐड करेंगे तो total amount for two whole one by two year निकल जाएगा। तो two whole one by two year का टोटल अमाउंट कितना आया, इसको हम लोग इससे ऐड कर दिए तो इतना आया, ये हम लोग को अमाउंट मिल गया total amount two whole one by two year का। अब उसको हमने जो प्रिंसिपल तो क्वेश्चन में ही दिया हुआ है एटीन थाउजेंड, दोनों को माइनस किया तो कंपाउंड इंटरेस्ट कितना बन रहा है four thousand eight hundred sixty nine rupees, ठीक है। सेम ऐसे ही क्वेश्चन नंबर सी है, यहाँ प्रिंसिपल दिया है, ये नंबर ऑफ़ ईयर दिया है, ये एट परसेंट मतलब आर दिया है, रेट दिया है per annum compounded half yearly. अब हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है, पहले एनुअली कैलकुलेट कर रहे थे, अभी हाफ़ ईयरली। तो एनुअली में ट्वेल्व मंथ होता था, वन ईयर में ट्वेल्व मंथ, अब हाफ़ ईयरली है मतलब सिक्स मंथ, सिक्स मंथ के हिसाब से कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो प्रिंसिपल सब कुछ तो दिया हुआ है, क्योंकि हम लोग को क्या बोल दिया है, हाफ़ ईयरली बोला है, ठीक है। कैलकुलेट कैसे करना है हम लोग को, हाफ़ ईयरली करना है, मतलब सिक्स मंथ। तो वन ईयर में कितना मंथ हो जाएगा, सिक्स सिक्स के हिसाब से two, two year, six plus six twelve होगा ना। तो दो बार कैलकुलेट करना है, क्योंकि हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं हाफ़ ईयरली। तो पहले तो नंबर ऑफ़ ईयर दिया है बुक में हमारा one whole one by two, यानी कि टू वन जा two, two plus one three, three by two years आया। थ्री बाई टू मतलब थ्री हाफ़ ईयर्स, क्योंकि डिवाइडेड बाई टू है, यानी कि थ्री आधा हो गया, हाफ़ हो गया, ठीक है। इसलिए इसको थ्री बाई टू ईयर्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, थ्री हाफ़ ईयर्स। इस थ्री बाई टू को हम लोग लिख सकते हैं थ्री हाफ़ ईयर्स, क्योंकि डिवाइडेड बाई टू है और हम लोग को कैलकुलेशन भी करना है हाफ़ ईयर में, इसलिए इस टू को कैसे हटाए समझ गए, क्योंकि वन बाई टू का मतलब ही होता है हाफ़, और थ्री बाई टू लिखा है यानी कि थ्री का हाफ़, यानी थ्री हाफ़ ईयर्स फाइंड हम लोग को करना है, है ना। और रेट दिया है एट परसेंट, तो हम लोग को हाफ़ करना है क्योंकि सिक्स प्लस सिक्स दो बार आ रहा है, इसलिए इसको भी टू से डिवाइड कर दिए। हाफ़ देखो वन ईयर में ट्वेल्व मंथ होता है, लेकिन हम लोग को हाफ़ ईयरली बोला है, इसलिए ट्वेल्व को हम लोग सिक्स प्लस सिक्स किया, यानी कि टू पार्ट में डिवाइड किए, इसलिए रेट को भी टू से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो डिवाइड किया तो फोर परसेंट आया, क्यों किया कंपाउंडेड हाफ़ ईयरली, क्योंकि जो हमारा फाइंड करना है कंपाउंड इंटरेस्ट वो हाफ़ ईयरली फाइंड करना है, इसलिए रेट को भी हम लोग क्या कर दिए डिवाइडेड बाई टू, इसलिए फोर परसेंट आया, ठीक है। अब अमाउंट हम लोग को फाइंड करना है, अमाउंट फाइंड करने के लिए हम लोग को पता है formula P is equal to bracket में one plus R upon hundred to the power N. Principal तो दिया हुआ है, रख दिए, वन का वन, रेट तो हमारा फोर परसेंट आ गया। फोर परसेंट कैसे आया, कंपाउंडेड हाफ़ ईयरली कैलकुलेट कर रहे हैं, हंड्रेड का हंड्रेड, और एन कितना आया है, थ्री हाफ़ ईयर्स आया है, ठीक है। थ्री बाई टू था लेकिन थ्री हाफ़ ईयर्स आया, क्योंकि हम लोग को फाइंड करना है हाफ़ हाफ़ ईयर्स में, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम लोग सॉल्व कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव यहाँ डिवाइडेड बाई वन ले लेंगे, ठीक है। यहाँ साइड में मैं आप लोगों को रफ के लिए बता रही हूँ, one upon one is equal to one upon twenty five, ठीक है। ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव एलसीएम आएगा, ट्वेंटी फाइव को वन से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड किया वन आया, वन वन जा वन, तो twenty five plus one twenty six upon five आया। टू दी पावर थ्री है इसलिए थ्री टाइम्स लिखना पड़ेगा। अब इसको हम लोग कट करेंगे, मतलब डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा seventy thousand three hundred four. Five five से डिवाइड कर लोगे आप लोग, है ना। अब हम लोग अमाउंट तो निकाल लिया, अब हम लोग को क्या फाइंड करना है, कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट का हम लोग को फॉर्मूला पता है, अमाउंट को माइनस करना है प्रिंसिपल से, अमाउंट निकाल चुके, प्रिंसिपल तो ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में ये, ठीक है। दोनों को माइनस कर दिया तो हम लोग को कंपाउंड इंटरेस्ट क्या मिल गया, seven thousand eight hundred four rupees, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सी भी हो गया हमारा कंप्लीट। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर डी में हम लोग को क्या करना है, देखो, यहाँ दिया है eight eight thousand for one year principal बता दिया है एट थाउज़ेंड वन ईयर बता दिया है time sorry N number of year one N पर नाइन परसेंट मतलब रेट भी बता दिया है हम लोग को, ठीक है? अब देखो, यहाँ पर क्या है पर एनम ये भी हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है। हाफ़ ईयरली मतलब टू से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि सिक्स टू टाइम्स आएगा, ठीक है? तो अब हम लोग यहाँ पर सिक्स फिर से क्या कर देंगे? प्रिंसिपल दिया है नंबर ऑफ़ ईयर दिया है, अब नंबर ऑफ़ ईयर वन दिया है, लेकिन हम लोग यहाँ टू हाफ़ ईयर लिए हैं, क्यों लिए हैं? देखो टू हाफ़ ईयर क्योंकि वन ईयर में ट्वेल्व मंथ आता है, ट्वेल्व मंथ को हम लोग सिक्स प्लस सिक्स लिख सकते हैं, यानी कि टू हाफ़ ईयर हो जाएगा। Six month one half year six six month one half year यानी कि टोटल टू हाफ़ ईयर यानी कि वन ईयर को हम लोग क्या लिख सकते हैं? Two half year two half year इसलिए लिखना है क्योंकि हम लोग को हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है, इसीलिए, ठीक है? अब हम लोग इसको क्या कर सकते हैं? रेट तो दिया हुआ है, लेकिन रेट को भी टू से डिवाइड करना पड़ेगा क्योंकि हाफ़ ईयरली है, ठीक है? अब देखो वैल्यू रख दिए प्रिंसिपल का वैल्यू रख दिए रेट का वैल्यू रख दिए रेट नाइन बाई टू है number of year two half year है। अब इसको बस सॉल्व करना है हम लोग को, ठीक है? तो टू हंड्रेड इसको हम लोग रफ में, इसको लिखना नहीं है, बस मैं आपको समझाने के लिए यहाँ लिख रही हूँ। One plus nine two two into hundred two hundred फिर डिवाइडेड बाय वन लेके हम लोग सॉल्व करेंगे टू और एलसीएम टू हंड्रेड आएगा। वन से डिवाइड करेंगे तो टू हंड्रेड वन या टू हंड्रेड कैंसिल हुआ वन आया वन से मल्टीप्लाई किया नाइन आया तो two hundred nine upon two hundred. अब इसमें पावर में टू है, इसलिए दो बार लिखेंगे, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल कर देंगे हम लोग, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू वन जा टू टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर, ठीक है। अब इसको हम लोग सेम मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर वाले को और फाइव से डिवाइड कर देंगे तो हम लोग को अमाउंट मिल जाएगा eight thousand seven hundred thirty six point two zero rupees. हम लोग को फाइंड क्या करना है, कंपाउंड इंटरेस्ट अमाउंट मिल चुका है, प्रिंसिपल तो ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में, माइनस कर दिया तो हम लोग को आंसर मिल गया कंपाउंड इंटरेस्ट कितना मिला, seven hundred thirty six point two zero rupees. अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ई में क्या करना है, प्रिंसिपल दिया है वन ईयर मतलब नंबर ऑफ़ ईयर एन दिया हुआ है, एट परसेंट मतलब रेट दिया है, इसको भी हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है। तो वन ईयर का हाफ़ ईयरली कितना हो जाएगा, टू हाफ़ ईयर, और एट परसेंट का हाफ़ ईयरली कितना हो जाएगा, फोर परसेंट, डिवाइड टू कर देंगे, ठीक है। अब देखो हम लोग हम लोग को फॉर्मूला पता है अमाउंट फाइंड करने का, principal is equal to one plus R upon hundred to the power N. Principal दिया हुआ है वन का वन, आर आर मतलब रेट एट परसेंट को डिवाइड किए टू से तो फोर परसेंट आया क्योंकि हाफ़ ईयरली है। और वन ईयर में ट्वेल्व मंथ होता है, ट्वेल्व का हाफ़ हाफ़ करेंगे तो six plus six two two half year होगा ना। अब उसी को रख दिया है यहाँ पर। अब इसको सॉल्व किए हैं हम लोग, बस जैसे मैं यहाँ पर बता चुकी हूँ आप लोगों को हर ब्रैकेट को ऐसे ही सॉल्व करना है। तो हमारा आंसर कितना आ जा रहा है, अमाउंट आ जा रहा है, इसको सॉल्व कर लेंगे आप लोग, ओनली कैलकुलेशन है थोड़ा सा, ठीक है। तो ten thousand eight hundred sixteen rupees आया अमाउंट। हम लोग को फाइंड करना है कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या करते हैं, अमाउंट को माइनस करते हैं प्रिंसिपल से, तो माइनस कर दिए तो कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आया, एट हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज, ठीक है। अब देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू।
देखो, Kamla borrowed twenty six thousand four hundred rupees from bank to buy scooter. Kamla को क्या खरीदना है? स्कूटर खरीदना है। कितने रुपीस में? ट्वेंटी वो कमला जो है वो बैंक से बोरो ली है, बोरो मतलब उधारी ली है twenty six thousand four hundred rupees का, ठीक है। क्या खरीदना है उसको? स्कूटर। रेट बता दिया है fifteen percent per annum, P A मतलब पर एनम, ठीक है, पर एनम मतलब one year. Compounded yearly, yearly ही कम हम लोग को करना है, हाफ ईयरली नहीं बोला है, ईयरली करना है, ठीक है। What amount will she pay at the second year and four month to clear the loan? तो टू ईयर फोर मंथ में वो उसको कितना अमाउंट पे करना पड़ेगा, टू ईयर फोर मंथ में उसको कितना अमाउंट पे करना पड़ेगा कि उसका जो लोन है वो पूरा क्लियर हो जाए, ठीक है। यहाँ बता दिया, हिंट में बता दिया है, find a find for two year with interest compound yearly, two year के लिए पहले निकाल लो बोल रहा है, उसके बाद बोल रहा है ये हिंट देगा आप लोगों को, ठीक है। And then find S I simple interest, simple interest का फॉर्मूला क्या होता है, P into R into T, है ना, on the second year four four upon twelve year, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं, चलो पहले क्वेश्चन में जो दिया है, प्रिंसिपल दिया है, रेट दिया है, नंबर ऑफ ईयर दिया है, number of year two year four month है, तो फोर मंथ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, four upon twelve, four month, four month one year में ट्वेल्व मंथ होता है, इसलिए डिवाइड कर सकते हैं टू से। अब इसका क्या हो जाएगा, इसको और डिवाइड करेंगे तो फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो two whole one by three आ रहा है इसका, two whole one by three, ठीक है। क्योंकि हम लोग को कंपाउंडेड ईयरली बोला है, इसलिए हम लोग पहले टू ईयर का निकालेंगे, फिर वन बाई थ्री ईयर के लिए, जैसे हम लोग क्वेश्चन नंबर ए या बी में किए थे, ठीक है। तो पहले टू ईयर निकालेंगे, यानी कि नंबर ऑफ ईयर टू लेंगे, फिर number of year one by three. पहले टू के लिए निकाले हैं, देख लो यहाँ टू रखे हैं, प्रिंसिपल तो गिवन है, रेट क्या है फिफ्टीन परसेंट, अगर हाफ ईयरली बोलता तो डिवाइड कर देते टू से, ठीक है, लेकिन हम लोग को ईयरली ही कैलकुलेट करना है, है ना। अब हम लोग कुछ नहीं किया है, सिंपली जैसे हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्व किया है तो हमारा अमाउंट कितना आया है, thirty four thousand nine hundred fourteen rupees आया है, ठीक है। अब हम लोग क्या किए हैं, इंटरेस्ट फॉर इसके लिए निकाल चुके हैं, अब इंटरेस्ट वन अपॉन थ्री बचा है, उसके लिए वन अपॉन थ्री को मल्टीप्लाई कर दिया अमाउंट से, फिफ्टीन परसेंट दिया हुआ है हमारा रेट हाफ वन ईयर के हिसाब से, मतलब एनुअली, इसलिए one year divided by hundred. इसको भी सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर ये आ गया अमाउंट, ठीक है। तो टोटल अमाउंट पहले तो टू ईयर के लिए था, फिर वन अपॉन थ्री ईयर के लिए, दोनों को सम कर दिया तो टोटल अमाउंट हम लोग को मिल गया। हम लोग को कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड नहीं करने बोला था, सिर्फ टोटल अमाउंट बोला था, तो दोनों का सम किया तो हम लोग को कितना मिला, six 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 five nine point seven zero rupees total amount, ठीक है। अगर कंपाउंड इंटरेस्ट भी बोलता तो अमाउंट को माइनस कर देते प्रिंसिपल से, है ना। अब देख लेते हैं हम लोग question number three. Question number three में हम लोग को क्या देखना है, देखो question number three, Fabina borrows twelve thousand five hundred at twelve percent per annum for three year simple interest and Radha borrow simple interest ली है फैबिना, ठीक है, और राधा जो बोरो की है सेम अमाउंट वही अमाउंट मतलब twelve thousand five hundred amount ही राधा भी बोरो की है उसी टाइम पीरियड में मतलब टाइम पीरियड भी थ्री इयर्स ही है। बस उसका इंटरेस्ट चेंज रेट चेंज हो गया है। फेबिना का रेट था ट्वेल्व परसेंट पर एनम और राधा का रेट आ गया है ten percent per annum. Compounded annually annually ही कैलकुलेट करना है इसको। Who pays more interest and by how much तो फेबिना जो है वो ज़्यादा पे करे पे करेगी कि राधा ज़्यादा पे करेगी? सेम अमाउंट है सेम ईयर है, बस चेंज हो रहा है रेट इसका ट्वेल्व परसेंट इसका टेन परसेंट ठीक है? लेकिन जो फेबिना है वो सिंपल इंटरेस्ट में ली है। और राधा कंपाउंडेड अमाउंट के हिसाब से ली है मतलब कंपाउंडेड ली है, ठीक है? तो देखो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला तो सब जानते हो, हम लोग पहले फेबिना के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है? तो ये फेबिना के लिए है। फेबिना के लिए बोल दिया है कि सिंपल इंटरेस्ट है। सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला हम लोग को पता है P into R into T मतलब principal into rate into time upon hundred principal twelve thousand five hundred rate twelve percent year three divided by hundred इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा? फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज आ जाएगा, ठीक है? अब राधा के लिए कैलकुलेट करना है, लेकिन कंपाउंडेड करना है। कंपाउंडेड अगर आया, यानी कि हम लोग को कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है? A is equal to P one plus R upon hundred to the power N ठीक है? सब कुछ सेम है, बस रेट चेंज हुआ है राधा का। देखो रुपीस वही है टाइम वही है, बस क्या चेंज हुआ है राधा में? टेन परसेंट रेट चेंज हुआ है। अब इसको बस वैल्यू रख दिए है प्रिंसिपल का वैल्यू वन का वन रेट का वैल्यू एन का थ्री हंड्रेड तो हंड्रेड रहेगा। अब इसको सॉल्व किए हैं हम लोग तो यहाँ पास क्या आ जा रहा है? देखो one upon one plus one upon ten ten LCM आ गया टेन वन जा टेन प्लस टेन से टेन कैंसिल वन तो इलेवन अपॉन टेन आ गया। अब इसको थ्री टाइम्स लिखना पड़ेगा क्योंकि पावर में थ्री है। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल फाइव टू जा टेन फाइव टू जा टेन फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव ठीक है? अब इसको सॉल्व करेंगे तो हम इसको ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करना और टू से डिवाइड करना तो आप लोगों को अमाउंट कितना मिलेगा? राधा का अमाउंट इतना मिल जाएगा, ठीक है? अब उसके बाद हम लोग को क्या निकालना है? कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है। कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए क्या करेंगे हम लोग? अमाउंट को माइनस करेंगे प्रिंसिपल से। तो अमाउंट तो ये है, प्रिंसिपल हम लोग को पता है ये है, उसको माइनस कर दिए तो इतना आ गया कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है? कंपाउंड इंटरेस्ट कितना मिल गया? Forty forty four thousand one hundred thirty seven point five rupees. तो कौन ज़्यादा पे की है? ये भी क्वेश्चन में है कि फेबिना ज़्यादा पे कर रही है कि राधा। तो देखो इसका कितना आया? रा, राधा का four thousand four hundred thirty seven और फेबिना का कितना आया? फोर्टी फाइव हंड्रेड तो फेबिना ही ज़्यादा पे कर रही है। तो Febina pay more interest simple pay more ठीक है, कितना ज़्यादा पे कर रही है? फेबिना पे कर रही है फोर्टी फाइव हंड्रेड और राधा पे कर रही है four four thousand one hundred thirty seven point five zero rupees. लेकिन कितना ज़्यादा पे कर रही है? How much she more pay है ना? तो इसके लिए माइनस किया। तो जो फेबिना है वो कितना ज़्यादा पे कर रही है? Three hundred sixty two point five zero rupees वो राधा से ज़्यादा पे करती है, ठीक है? तो अब देख लेते हैं हम लोग question number four. Question number four में क्या दिया है? I borrowed twelve thousand from Jamshed At six percent per annum simple interest for two year had I borrowed this sum at six percent per annum compound interest what amount extra would I have pay. देखो यहाँ प्रिंसिपल बता दिया है, रेट भी बता दिया है और सिंपल इंटरेस्ट में कैलकुलेट करो पहले बोल रहा है, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट में हम लोग को कैलकुलेट करना है और अमाउंट फाइंड करना है। यहाँ पास हम लोग को सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से दिया है। उसके बाद हम लोग को क्या निकालना है, कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है। कंपाउंड इंटरेस्ट का भी फॉर्मूला लगेगा। और पूछ रहा है कि कितना एक्स्ट्रा पे किया वो भी, मतलब सिंपल इंटरेस्ट के हिसाब से उसका अमाउंट कितना आया। देखो दो क्वेश्चन है, एक सिंपल इंटरेस्ट भी निकालना है, एक कंपाउंड इंटरेस्ट, जैसे फेबिना में निकाले थे, ठीक है, वैसे क्वेश्चन नंबर थ्री में निकाले उसी टाइप से है। तो देखो पहले तो हम लोग प्रिंसिपल लिख लेंगे, रेट लिख लेंगे, टाइम लिख लेंगे। सिंपल इंटरेस्ट बोला था तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला हम लोग को पता है, P into R into T, value रख दिए, ठीक है। अब हमने इसको सॉल्व किए तो हमारा सिंपल इंटरेस्ट इतना आया fourteen hundred forty rupees. Amount कैसे निकालते हैं सिंपल इंटरेस्ट में, अमाउंट निकालने के लिए प्रिंसिपल को ऐड कर देते हैं सिंपल इंटरेस्ट से। तो अमाउंट कितना आया सिंपल इंटरेस्ट में, इतना आया thirteen thousand four hundred forty rupees. अब सेकंड केस में क्या बोला था, वही वैल्यू है, बस हम लोग का अब निकालना है कंपाउंडेड इंटरेस्ट। कंपाउंडेड इंटरेस्ट के लिए निकाल लिए A equal to P one plus R upon hundred formula होता है, वैल्यू रख दिए हैं और इसको सॉल्व किए हैं। देखो यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स कर देंगे, टू फाइव जा टेन, ठीक है। तो फिफ्टी थ्री अपॉन फिफ्टी आएगा, इसका एलसीएम लेंगे तो। अब इसको मल्टीप्लाई किए हैं, जीरो से जीरो कैंसिल, तो हमारा आंसर कितना आया है, इतना आया है अमाउंट, ठीक है। लेकिन ये पूछा है आई पे एक्स्ट्रा अमाउंट, सिंपल इंटरेस्ट के लिए इतना अमाउंट आया और कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए इतना अमाउंट आया, ठीक है। तो हम लोग इसको मान लेते हैं सिंपल इंटरेस्ट वाले अमाउंट को ए वन और कंपाउंड इंटरेस्ट वाले अमाउंट को ए टू, दोनों को माइनस करेंगे तो हमारा कितना आया forty three point two zero rupees. यानी कि सिंपल इंटरेस्ट में, ठीक है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमारा सिंपल इंटरेस्ट का आंसर कितना आया है thirteen thousand four hundred forty rupees और कंपाउंड इंटरेस्ट का अमाउंट कितना आया है thirteen thousand four hundred eighty three rupees. तो कंपाउंड इंटरेस्ट में वो ज्यादा पे कर रहा है, है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट, इंटरेस्ट में ज्यादा पे कर रहा है, अमाउंट उसका ज्यादा है कंपाउंड इंटरेस्ट में, तो कितना एक्स्ट्रा पे कर रहा है वो माइनस करने से पता चल जाएगा forty three point two zero rupees, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन में बोला था सिंपल इंटरेस्ट फाइंड करो, फिर बोला था अमाउंट फाइंड करना सिंपल इंटरेस्ट का, फिर सेकंड केस में अमाउंट फाइंड करना है हम लोग को, मतलब कंपाउंडेड इंटरेस्ट के फॉर्मूला से कितना ज्यादा पे कर रहे हैं उसके लिए हम लोग अमाउंट को अमाउंट से माइनस कर दिया, मतलब सिंपल इंटरेस्ट के अमाउंट को कंपाउंड इंटरेस्ट के अमाउंट से माइनस कर दिया तो हम लोग को पता चल गया, ठीक है। अब देख लेते हैं हम लोग question number five. Question number five में क्या दिया है, Vasudevan invested sixty thousand at interest twelve percent per annum. Invest कर रहे हैं मतलब प्रिंसिपल है ये, पर रेट कितना है twelve percent per annum, compounded half yearly, अभी हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है, ठीक है।
तो बोल रहा है क्वेश्चन नंबर वन में what amount would he get six month में उसको कितना अमाउंट मिलेगा और वन ईयर में उसको कितना अमाउंट मिलेगा। दो दो क्वेश्चन है इसमें, ठीक है? अमाउंट फाइंड करना है सिक्स मंथ के लिए और अमाउंट फाइंड करना है वन ईयर के लिए, लेकिन कंडीशन क्या है? कैलकुलेशन जो करेंगे वो हाफ़ ईयरली करेंगे। हाफ़ ईयरली मतलब कि टू से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है? तो सबसे पहले प्रिंसिपल लिख लिए, रेट लिख लिए। अब रेट तो ट्वेल्व था, इसलिए टू से डिवाइड करके सिक्स परसेंट आ गया क्योंकि हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है। और नंबर कितना है? वन सिक्स मंथ है, ठीक है? सिक्स मंथ के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं, ये मैं ये स्टार्ट की हूँ। सिक्स मंथ के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं क्योंकि हम लोग को हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है, इसीलिए six month one half year होगा। अगर सिक्स अगर वन वन ईयर होता तो टू हाफ़ ईयर होता, क्योंकि वन में सिक्स प्लस सिक्स दो बार आता है, इसलिए टू हाफ़ ईयर। अब यहाँ तो ऑलरेडी सिक्स मंथ है, यानी कि वन हाफ़ ईयर, एक का आधा, ठीक है? अब हम लोग को फॉर्मूला पता है equal to P one plus R upon hundred principal कितना है सिक्सटी थाउज़ेंड रेट भी पता है, सब कुछ पता है है ना? और number of year one year है, वो भी है। अब इसको सॉल्व किया तो हम लोग को क्या मिला amount sixty three thousand six hundred rupees ये कितने के लिए मिला हम लोग को? सिक्स मंथ में उसको कितना अमाउंट मिलता है? Sixty three thousand six hundred rupees अब अब कंडीशन जो बी है हमारा, उसमें क्या लिखा है? आफ्टर वन ईयर तो वन ईयर के लिए भी सब कुछ सेम है, ठीक है? अब वन ईयर बस यहाँ पर मैं बताई थी सिक्स मंथ में वन हाफ़ ईयर होगा, अगर हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है, वैसे ही वन ईयर में टू हाफ़ ईयर होगा, क्योंकि वन ईयर में सिक्स प्लस सिक्स दो बार सिक्स सिक्स आया, इसलिए टू हाफ़ ईयर ठीक है? अब देखो प्रिंसिपल हम लोग फॉर्मूला में वैल्यू बस रखे और सॉल्व किए तो हम लोग को पता चल गया, ठीक है? तो सिक्स मंथ में उसको कितना मिलेगा amount sixty three thousand six hundred rupees और वन ईयर में उसको कितना अमाउंट मिलेगा? Sixty seven thousand four hundred sixteen rupees ऐसे ही हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है। इसमें भी क्या करना है? Arif took a loan eighty thousand from a bank if the rate of interest of ten percent annum find the difference in amount he would pay after one whole one by two after if the interest. देखो, यहाँ पास भी बता दिया हम लोग को प्रिंसिपल बता दिया रेट बता दिया नंबर ऑफ़ ईयर बता दिया है, ठीक है? अभी कंपाउंडेड एनुअली करना है एनुअली मतलब वन ईयर के हिसाब से करना है और कंपाउंडेड हाफ़ ईयरली करना है, ठीक है? दो क्वेश्चन है इसमें भी। फाइंड क्या करना है? Find the difference amount he would pay क्या डिफरेंस है? मतलब इसमें one whole one by two में अगर वो जो भी पे करता है अमाउंट तो कंपाउंडेड एनुअली और कंपाउंडेड हाफ़ ईयरली दोनों फाइंड करना है, ठीक है? तो देखो, सबसे पहले तो प्रिंसिपल दिया है, टाइम दिया है, रेट दिया है, सबको लिख लिए। पर एनम के हिसाब से है मतलब ईयरली है, हाफ़ ईयरली नहीं बोला है अभी, ठीक है? अभी देखो, हम लोग यहाँ पर क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर इसमें find the difference of amount one whole one by two year in interest compounded annually compounded half yearly दो दो चीज़ फाइंड करना है। तो हाफ़ ईयरली अगर फाइंड करना है तो रेट अगर हमारा टेन परसेंट है तो हाफ़ ईयरली के लिए तो टेन फाइव परसेंट हो जाएगा। हाफ़ ईयरली का भी लिख लेते हैं हम लोग, देखो। अगर ईयरली है तब तो रेट टेन परसेंट ही रहेगा, लेकिन सेकंड कंडीशन में हाफ़ ईयरली भी बोला इसलिए मैं फाइव परसेंट लिख दी हूँ पहले से ही, क्योंकि टू से डिवाइड करेंगे। तो देखो, हम लोग क्या लिखे फॉर्मूला लिख लिए हैं पहले तो वैल्यू रखे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है इसको जब हम लोग सॉल्व किए हैं है ना? ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया है और क्या आया है हमारा? टेन अपॉन इलेवन और इसका क्या है? फाइव टू जा टेन ट्वेंटी, ठीक है? देखो ये वन के लिए है और ये वन बाई टू के लिए है, हाफ़ के लिए है। देखो यहाँ मैं एक ही बार दोनों को निकाल दी हूँ। यहाँ नंबर ऑफ़ ईयर एक बार वन लेंगे और नंबर ऑफ़ ईयर एक बार वन बाई टू लेंगे तो मैं एक ही जगह लिख दी हूँ। नंबर ऑफ़ ईयर एक बार वन के लिए और number of year one by two के लिए। तो वन बाई टू में हम लोग क्या किए हैं, रेट को फाइव बना दिए हैं। देखो यहाँ रेट में टेन नहीं लिखी हूँ, फाइव लिखी हूँ, ठीक है? एक ही में दो क्वेश्चन आ गया इसीलिए। ये वन के लिए है, ये वन बाई टू के लिए है। तो वन बाई टू में रेट फाइव परसेंट हो गया है, इसीलिए। तो इसको सॉल्व किया तो इलेवन बाई टेन आया, इसके लिए ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी आया। अब इसको हम लोग बीच में कौन सा साइन है, मल्टीप्लाई का, तो ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, इसको टू से कर सकते हैं ना, टू फोर या एट ज़ीरो ज़ीरो। अब इनको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर इसी के बी में बोला है हाफ़ ईयरली भी कैलकुलेट करो, तो हाफ़ ईयरली में तो परसेंटेज हमारा फाइव परसेंट ही आ रहा है, मैं यहाँ लिख भी चुकी थी, ठीक है। और हाफ़ ईयरली के हिसाब से हमारा जो ईयर है one whole one by two year, इसको क्या लिख देंगे, टू वन जा two plus one three by two year, तो थ्री बाई टू मतलब डिवाइडेड बाई टू यानी कि थ्री हाफ़ ईयर, है ना। अब कुछ नहीं, वैल्यू बस रख सब्सटीट्यूट किए हैं, देखो कुछ नहीं किया, पी का वैल्यू रखे, प्रिंसिपल का वैल्यू, रेट का वैल्यू। अब इसको सॉल्व किए हैं तो ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब इसको टू से डिवाइड कर सकते हैं, टू फोर जा एट ज़ीरो हो जाएगा, टू टू जा फोर ज़ीरो, टू वन जा टेन हो जाएगा, ten, twenty one, twenty one, twenty one को मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना हो जाएगा। अब हम लोग को डिफरेंस भी पूछा था अमाउंट में, ठीक है। एक तो अमाउंट जो हमारा क्वेश्चन नंबर ए सॉल्व किए उसके लिए डिफरेंस, और क्वेश्चन नंबर बी जो हम लोग सॉल्व किए उसका डिफरेंस, तो दोनों अमाउंट को माइनस कर दिया तो हम लोग को क्या पता चला दोनों के अमाउंट में डिफरेंस कितना है, टू हंड्रेड टेन का। यहाँ पास कोई कंफ्यूजन तो नहीं है आप लोगों को। देखो यहाँ पास यहाँ पास हमारा जो ईयर है वो one year one by two year अलग अलग निकालने से अच्छा हम लोग यहीं पास निकाल दिए हैं। बस क्या किए हैं, देखो वन बाई टू ईयर होता, वन बाई टू यानी कि हाफ़ ईयरली ही बोल रहा है, अगर इसको छोड़ दो वन बाई टू मतलब कि हाफ़ होता है तो हाफ़ ईयरली तो टेन परसेंट का हाफ़ फाइव हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ फाइव लिख दी हूँ, समझ गए। एक ही में दो क्वेश्चन इसलिए ऐड हो गया है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन में क्या दिया है, Maria invested eight thousand in business, she would be paid interest at five percent per annum compounded annually. Find the amount credited against her name at the end of second year, the interest for third year. क्या फाइंड करना है, अमाउंट फाइंड करना है सेकेंड ईयर के लिए और अमाउंट फाइंड करना है थर्ड ईयर के लिए। मारिया का इन्वेस्टमेंट कितना है, एट्टी एट थाउजेंड यानी कि प्रिंसिपल बता दिया है, रेट भी पता है, कैलकुलेट करना है एनुअली, है ना। तो अब देख लो यहाँ लिख लेते हैं हम लोग पहले, हम लोग को ये सब पता है और सेकेंड ईयर के लिए फाइंड करना है, इसलिए नंबर ऑफ पहले क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करें, क्वेश्चन नंबर सेवन का वन, तो इसका जो नंबर ऑफ ईयर है वो सेकेंड ईयर मतलब टू ईयर है, ठीक है। वैल्यू रख दिए, देखो प्रिंसिपल रख दिए, रेट रख दिए, number of year two year था रख दिए, सॉल्व किए फाइव टू जा टेन, तो इसका एलसीएम लेंगे तो ट्वेंटी वन अपॉइंट ट्वेंटी आ जाएगा, इसको भी सॉल्व कर दिए।
है ना? टू फोर जा एट हो गया, टू टू जा फोर, ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आ जाएगा अमाउंट, ठीक है? तो सेवन का क्वेश्चन नंबर वन का अमाउंट कितना आ गया? एटी एट ट्वेंटी आ गया। अब बी में क्या बोला है? थर्ड ईयर के लिए, तो बस इसमें क्या चेंज हो जाएगा? नंबर ऑफ़ ईयर चेंज हो जाएगा। तो इसको हम लोग कर दिए तो इतना आंसर आ गया, ठीक है? वैल्यू रख रही है बस, तो इतना आंसर आ गया। अब हम लोग को क्वेश्चन में क्या बोला था? Compound the amount credited against her name in the end of second year, the interest for the third year. Interest find करना है थर्ड ईयर के लिए, ठीक है? तो इंटरेस्ट फाइंड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे? थर्ड ईयर के लिए फाइंड करना है तो हम लोग जो का जो अमाउंट है सेकेंड ईयर में उसको माइनस कर देंगे अमाउंट ऑफ़ थर्ड ईयर से, तो हम लोग को पता चल जाएगा कि क्या इंटरेस्ट, क्या फ़ायदा मिला उसको थर्ड ईयर में। तो यानी कि इंटरेस्ट कितना मिला, कितना बेनिफिट हुआ उसको four thousand four hundred sorry four hundred forty one rupees का, ठीक है? अब हम लोग देख लेते हैं question number eight. Find the amount and the compound interest ten thousand for one whole one by two year at ten percent per annum compound half yearly. अभी हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है, ठीक है? Would this interest be more than interest the would sorry he would get the get it was compounded annually. क्या बोल रहा है? Would this interest be more, अगर क्या उसका इंटरेस्ट ज़्यादा हो सकता है अगर हम लोग कैलकुलेशन जो है वो किसमें करें, एनुअली में, हाफ़ ईयरली में ना करके एनुअली में करें। तो पहले हाफ़ ईयरली में करते हैं, फिर एनुअली में करेंगे, फिर कंपेयर कर लेंगे, ठीक है? तो प्रिंसिपल और ईयर और रेट सब बता दिया है, कैलकुलेट करना है पहले हाफ़ ईयरली में, फिर सेकंड टाइम जब चेक करेंगे कि कौन अगर क्या ज़्यादा हो सकता है उसके लिए हम लोग चेक करेंगे कंपाउंडेड एनुअली, ठीक है? तो पहले प्रिंसिपल रेट हाफ़ ईयरली था इसलिए रेट को टू से डिवाइड कर दिए। Number of year one whole one by two था तो पहले तो थ्री टू वन जा two plus one three by two होगा, थ्री बाई टू मतलब थ्री हाफ़ ईयर, क्योंकि हाफ़ ईयर कैलकुलेशन कर रहे हैं हम लोग। वैल्यू फॉर्मूला रख दिया equal to P plus one upon one plus R upon hundred. Principal का वैल्यू पता है, रेट फाइव परसेंट हो गया, टू से डिवाइड करें, हाफ़ ईयरली कैलकुलेट था, और number of year three half year है। अब इसको सॉल्व करेंगे, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी आएगा। देखो one upon one upon twenty, LCM लेंगे ट्वेंटी, डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी प्लस वन आ गया, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी आ जाएगा। सॉल्व करेंगे जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। टू फाइव जा टेन हो गया। अब इसको ऊपर को मल्टीप्लाई करेंगे और फोर से डिवाइड कर देंगे तो इतना आ जाएगा अमाउंट। कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आएगा, क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट को कंपेयर करना है ना। कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या करते हैं, अमाउंट को माइनस करते हैं प्रिंसिपल से, तो अमाउंट तो हम लोग को मिल गया, प्रिंसिपल तो ऑलरेडी गिवन है, माइनस के तो इतना आया। अब देखो क्या बोला है क्वेश्चन में, अगर एनुअली कैलकुलेट करेंगे तो क्या आंसर आएगा। तो अब एनुअली कैलकुलेट कर देते हैं, सेम यही चीज है बस एनुअली मतलब टेन परसेंट टेन परसेंट ही रहेगा और number of year one whole one by two ही रहेगा, ठीक है। तो एनुअली के लिए देखो कुछ भी चेंज नहीं किए हैं, रेट को फाइव परसेंट नहीं किया है, टेन ही है। अब एनुअली कैलकुलेट कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या दिया है, one whole one by two, तो पहले वन ईयर के लिए कैलकुलेट करेंगे फिर वन बाई टू के लिए। तो वन ईयर के लिए पहले कैलकुलेट कर रहे हैं, इसलिए नंबर ऑफ ईयर क्या रखी हूँ मैं, वन। तो इसको सॉल्व कर दिए हैं तो इसका एलसीएम लेंगे तो टेन इलेवन बाई टेन आ जाएगा, ठीक है। और इसका आंसर आएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन थाउजेंड। अब वन बाई टू ईयर के लिए क्या करते हैं, वन बाई टू को जो भी अमाउंट है उससे मल्टीप्लाई करते हैं और कैलकुलेशन टेन परसेंट का टेन परसेंट और वन ईयर के हिसाब से लिखा रहे हैं, इसलिए वन, ठीक है। ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी तो टोटल अमाउंट इलेवन थाउज़ेंड में से फाइव हंड्रेड फिफ्टी को प्लस कर देंगे तो टोटल अमाउंट कितना आया? Eleven thousand five hundred fifty rupees. अब कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए अमाउंट को माइनस करते हैं प्रिंसिपल से। अमाउंट तो इतना निकाले हम लोग, ठीक है? उसको प्रिंसिपल से माइनस करें, क्वेश्चन में दिया हुआ है टेन थाउज़ेंड तो कितना आया? Fifteen thousand five hundred fifty rupees. देखो, जब हम लोग हाफ़ ईयरली किए तो हमारा कितना अमाउंट आया? कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आया? Fifteen hundred seventy six point two five rupees. और जब एनुअली कैलकुलेट किया तो कितना आया? फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ तो एनुअली में हम लोग को इंटरेस्ट कम मिल रहा है है ना? तो yes interest rupees would be more if calculated half yearly यानी कि हाफ़ ईयरली में हम लोग को ज़्यादा मिलेगा और एनुअली में कम मिलेगा। तो यहाँ लिख देंगे यस इंटरेस्ट रुपीज़ जो इंटरेस्ट रुपीज़ है, वो कब मोर मिलेगा? जब हम लोग हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करते हैं, ठीक है? अब देख लेते हैं हम लोग question number nine. Question number nine में क्या दिया है? Find the amount which Ram will get on four four thousand ninety six if he gave eighteen month at twelve hold one by two percent per annum interest being compounded half yearly. इसको भी हाफ़ ईयरली कैलकुलेट करना है। सब वैल्यू को रख देंगे पहले तो ठीक है? वैल्यू को रखने के बाद यहाँ पास हाफ़ ईयरली बोला था तो जो हमारा रेट है उसको भी डिवाइड कर देंगे टू से तो ट्वेंटी फाइव बाई टू है उसको भी हम लोग टू से कर देंगे तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव वन जा twenty five twenty five two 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 जा फोर तो ट्वेंटी फाइव बाई फोर आया हमारा हाफ़ ईयरली के लिए रेट, ठीक है? अब एटीन मंथ में कितना, एटीन मंथ में थ्री हाफ़ ईयर होता है, देखो वन मंथ में ट्वेल्व और प्लस सिक्स तो एटीन हो रहा है तो ट्वेल्व में तो दो बार सिक्स सिक्स आ रहा है और सिक्स मंथ का एक, है ना? तो two plus one three year, three half year आया। एटीन मंथ कितने के इक्वल होता है? थ्री हाफ़ ईयर के, क्योंकि वन मंथ ट्वेल्व मंथ का वन ईयर हो गया, ट्वेल्व मंथ का वन ईयर और ट्वेल्व मंथ इसमें से निकालोगे तो सिक्स बचेगा, सिक्स मतलब कि वन हाफ़ ईयर, है ना? तो two plus one three half year. अब वैल्यू बस रख दिए हैं हम लोग, ठीक है? ट्वेंटी फाइव फोर जा, फोर फोर जा सिक्सटीन आ गया, इसका भी एलसीएम लेंगे तो सेवनटीन आएगा, सेवनटीन बाई सिक्सटीन आएगा। थ्री टाइम से इसलिए डिवाइड करेंगे तो हमारा इतना आ जाएगा amount four thousand nine hundred thirteen rupees. तो हमारा अमाउंट कितना आया? Four thousand nine hundred thirty rupees, thirteen rupees. अब टेन देख लेते हैं। The population place increased to fifty four thousand in two thousand eight at the rate of five percent per annum, ठीक है? इंक्रीज हो रहा है कितना? Fifty four thousand two thousand three में इतना इंक्रीज हुआ और रेट बता दिया है फाइव परसेंट पर एनम। अब हम लोग को क्वेश्चन नंबर वन में बोला है कि find the population, two thousand one की पॉपुलेशन फाइंड करना है और टू थाउज़ेंड फाइव का, ठीक है? तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर टेन में जो दिया है अमाउंट दिया हुआ है, ठीक है? अमाउंट बता दिया है कि फिफ्टी फोर थाउज़ेंड है टू थाउज़ेंड थ्री में क्या इन पॉपुलेशन, ठीक है? तो इसलिए अमाउंट है ये, प्रिंसिपल नहीं है, है ना? अमाउंट लिख लिए, अब रेट भी लिख लिए और ईयर भी लिख लिए, प्रिंसिपल अभी फाइंड कर रहे हैं, ठीक है? तो अमाउंट का फॉर्मूला में रख दिया, अमाउंट तो अभी फिफ्टी फोर थाउज़ेंड है, प्रिंसिपल फाइंड कर रहे हैं और फाइव परसेंट दिया हुआ है, इसको सॉल्व किए फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो ट्वेंटी वन अपॉइंट ट्वेंटी आएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ठीक है, प्रिंसिपल फाइंड करना है, इसको इधर भेज देंगे।
और इसको अंदर लाएँगे तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, ट्वेंटी ऊपर चले जाएगा, ट्वेंटी वन नीचे आ जाएगा, टू टाइम्स इसलिए डिवाइड कर दिए। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा, forty eight thousand nine hundred eighty rupees principal आया। यानी कि पॉपुलेशन जो है टू थाउज़ेंड वन में वो कितना है, four thousand eight hundred ninety, ठीक है। पॉपुलेशन कितना है हमारा, two four thousand eight hundred ninety आया। अब क्या बोला है, what would be its population in two thousand five. अब टू थाउज़ेंड फाइव में क्या पॉपुलेशन होगा, ठीक है। तो टू थाउज़ेंड फाइव के लिए पॉपुलेशन जब निकालना है तो ये क्या है, प्रिंसिपल है, यहाँ वैल्यू रख दिए हैं, ठीक है, सब कुछ तो हम लोग को पता था। तो हमारा पॉपुलेशन कितना आया 2005 में, इतना आया fifty nine thousand five hundred thirty five rupees. बाकी सब कुछ सेम है, जो प्रीवियस में दिया हुआ है वही है, ठीक है। अब इलेवन में क्या बोला है, in a laboratory the count of bacteria in a certain experiment was increase at rate of 2.5 percent per hour. Per hour के हिसाब से वो 2.5 परसेंट बढ़ जाता है bacteria. Find the bacteria of two hour if the count was initially five lakh six thousand, ठीक है। तो देखो यहाँ पास प्रिंसिपल बता दिया है five lakh six thousand, rate भी पता है, number of year, number of year तो नहीं दिया है, अभी टू आवर्स दिया है, ठीक है। तो यहाँ टू रख देंगे, रेट पता है। अब इसको सॉल्व करेंगे, टू पॉइंट फाइव को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा, क्योंकि देखो यहाँ पास साइड में रफ है, ये one plus twenty five upon point हटाएँगे तो टेन आएगा और यहाँ हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, फोर टेन जा फोर्टी, ठीक है। अब एलसीएम लेंगे तो फोर्टी का एलसीएम फोर्टी और forty plus one forty one हो जाएगा, टू था इसलिए टू टाइम्स लिख दिए, जीरो जीरो को कैंसिल कर दिए, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा हमारा इतना है। तो number of bacteria two hours के हिसाब से कितना ग्रो कर रहा है, इतना, ठीक है, fifty three five lakh thirty one thousand six hundred sixteen, ठीक है। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ये scooter was bought forty two thousand, its value depreciated at the rate of eight percent per annum, find its value after one year. One year के हिसाब से हम लोग को इसका क्या निकालना है, वैल्यू फाइंड करना है। और इसका स्कूटर का जो स्कूटर जो बॉट किए हैं, खरीदे हैं, मतलब प्रिंसिपल दिया हुआ है, रेट दिया हुआ है और पर एनम है, मतलब वन ईयर इसका इंटरेस्ट नंबर ऑफ ईयर भी दिया है। वैल्यू रख दिए है, देखो प्रिंसिपल, रेट और ईयर का सॉल्व करेंगे हम लोग को तो मिल जाएगा forty five thousand three hundred sixty rupees. तो अगर एट परसेंट के हिसाब से उसका रेट लिया जाए, है ना, रेट रखें अगर एट परसेंट, तो हम लोग को कितना बेनिफिट हो जाएगा, अमाउंट कितना भरना पड़ेगा हम लोग को, forty five thousand three hundred sixty rupees, ठीक है। तो हमारा एक्सरसाइज एट पॉइंट थ्री कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, ठीक है। मैं एक्सरसाइज 8.3 के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें मैं playlist का लिंक डाल दूँगी, जो भी हमारा NCERT class eight का मैथ्स है, जो भी मैं हम लोग एक्सरसाइज एट तक, sorry chapter eight compairing quantities तक कंप्लीट कर लिए हैं, वहाँ तक का वीडियो आप लोगों को playlist का लिंक में डाल दूँगी, तो आप लोग देख सकते हैं जो भी वीडियो छूटा हो उसका, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे algebraic expression and identities chapter nine.